राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हिंदू धर्म में एकादशी तिथि की तरह ही प्रदोष व्रत का भी विशेष महत्व होता है। एकादशी तिथि पर जैसे भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी का पूजन किया जाता है, उसी तरह प्रदोष व्रत पर यानी कि त्रयोदशी तिथि को भगवान शिव और माता पार्वती जी का पूजन किया जाता है। हर महीने की दोनों पक्षों की त्रयोदशी तिथि को प्रदोष व्रत किया जाता है। प्रदोष व्रत में भगवान शिव माँ पार्वती जी का पूजन प्रदोष काल में यानी कि शाम को सूर्यास्त से 45 मिनट पूर्व और सूर्यास्त के 45 मिनट बाद तक किया जाता है। शास्त्रों में प्रदोष व्रत को सर्व सुख प्रदान करने के अलावा परम कल्याणकारी बताया गया है। दोस्तों, प्रदोष व्रत सप्ताह में जिस बार को आता है उसे उसी बार के नाम से जाना जाता है, यानी कि अगर सोमवार को प्रदोष व्रत है तो उसे सोम प्रदोष व्रत कहते हैं, मंगलवार को है तो उसे मंगल प्रदोष व्रत कहते हैं। जिस तरह बार के हिसाब से प्रदोष व्रत का नाम अलग होता है, उसी तरह उसका महत्व भी अलग-अलग होता है। सोमवार के दिन आने वाले प्रदोष व्रत का सबसे अधिक महत्व होता है, क्योंकि सोमवार का दिन भगवान शिव माता पार्वती जी को समर्पित है। सोम प्रदोष व्रत करने से या सोम प्रदोष के दिन भगवान भोलेनाथ का पूजन करने से भगवान शिव की पूर्ण कृपा प्राप्त होती है। इससे जीवन में किसी प्रकार का अभाव नहीं रहता, धन की कमी खत्म हो जाती है। सोम प्रदोष व्रत और पूजन के प्रभाव से हर तरह के रोग दूर हो जाते हैं, बीमारियों पर होने वाले खर्च भी कम हो जाते हैं। अविवाहित युवक युवतियों को प्रदोष व्रत अवश्य ही करना चाहिए, इससे उन्हें योग्य वर वधू की प्राप्ति होती है। भगवान शिव को समर्पित त्रयोदशी सर्वदोषों का नाश करती है, अतः इसे प्रदोष कहते हैं। शास्त्रानुसार इस दिन समस्त दिव्य शक्तियां शिवलिंग में समा जाती हैं। इस दिन प्रदोष काल में सिर्फ शिवलिंग के दर्शन से सर्व जन्मों के पाप मिट जाते हैं। प्रदोष व्रत में भोलेनाथ के शिवलिंग का पूजन और दर्शन करने का विशेष महत्व होता है। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं कि लॉकडाउन के चलते हम सभी अपने घरों में बंद हैं, ऐसे में हम मंदिर जाकर भोलेनाथ के शिवलिंग का पूजन नहीं कर सकते। तो आपके मन में अब प्रश्न उठ रहा होगा कि सोम प्रदोष के इस पावन पर्व पर भोलेनाथ को घर पर कैसे प्रसन्न करें और कैसे करें उनका पूजन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको आपकी इस समस्या का समाधान बताएंगे। इसके साथ ही हम आपको कुछ ऐसे खास उपाय बताएंगे जिन्हें सोम प्रदोष पर करने से भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती जी की असीम कृपा प्राप्त होती है। सभी प्रकार के कष्ट, दुख, दर्द, तकलीफ से छुटकारा मिल जाता है और मनचाही मुराद भी पूरी होती है।
दोस्तों, देवों के देव महादेव भोले भंडारी हैं। शिव अपने नाम के अनुरूप ही ब्रह्मांड के सबसे भोले भगवान माने जाते हैं। एक बार भी प्रसन्न हो गए तो भक्त उनका प्राण प्रिय बन जाता है। ब्रह्मांड के इस कर्ता धर्ता को रेत का शिवलिंग बनाकर पूरी श्रद्धा से फल फूल चढ़ाने और जलाभिषेक करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। स्वयं माता पार्वती जी ने भी भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए रेत से ही शिव जी की शिवलिंग बनाई थी और उनका पूजन किया था। भगवान भोलेनाथ प्रकृति में रमने वाले, सृष्टि के कण कण में बसने वाले देव हैं, इसलिए उनकी पूजा के उद्देश्य से बनाए जाने वाले शिवलिंग के निर्माण, स्थापना और पूजन में सब प्राकृतिक वस्तुओं का ही समावेश होता है। दोस्तों, भोलेनाथ का घर पर पूजन करने के लिए आप सबसे पहले शिवलिंग का निर्माण करें। शिवलिंग के निर्माण में आपको इन वस्तुओं की आवश्यकता पड़ेगी। किसी भी प्रकार की साफ मिट्टी या रेत, किसी भी प्रकार के फल का जूस, गुड़, गुड़ ना हो तो फिर शहद या फिर शक्कर, मक्खन, मक्खन ना हो तो शुद्ध घी, किसी भी प्रकार का अन्न जैसे कि आटा, गेहूं या फिर बेसन, जो भी आपके पास उपलब्ध हो। गाय का गोबर, गाय का गोबर ना हो तो गाय के गोबर का उपला भी ले सकते हैं। अब शिवलिंग निर्माण के लिए सबसे पहले स्नान कर शुद्ध वस्त्र पहनकर इष्ट का स्मरण करें। उनसे कृपा की याचना कर एक बड़े पात्र को सर्वप्रथम गंगा जल के छींटे देकर शुद्ध करें। अब आप इन सभी सामग्री को उस पात्र में डाल दें और उसमें शुद्ध जल या फिर गंगा जल डाल दें। फिर सभी सामग्रियों को आप अच्छी तरह से एक साथ हो जाने तक आपस में मिलाएं। फिर उनसे अपने अंगूठे जितनी बड़ी एक शिवलिंग तैयार करें। अब इस शिवलिंग को आप अपने मंदिर में स्थापित करें। शिवलिंग मंदिर में स्थापित करने के लिए आप सबसे पहले मंदिर में साफ जगह पर गंगा जल के छींटे दें। उसके बाद आप थोड़े से साबुत चावल रखें। चावलों के ऊपर आप तैयार शिवलिंग को रखें। शिवलिंग का यह रूप स्वयं भोले भंडारी को अत्यंत प्रिय है, अतः इस प्रकार निर्मित शिवलिंग के पूजन से भक्तगण भगवान शिव की विशेष कृपा के पात्र बनते हैं। ध्यान रखें, शिवलिंग बनाते समय आप ओम नमः शिवाय मंत्र का मन ही मन जाप करते रहें। दोस्तों, शिवलिंग बनाने के बाद आप प्रदोष काल के समय भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग का पूजन करें। सबसे पहले आप भोलेनाथ के शिवलिंग के पास एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। इसके पश्चात अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए आपको जो भी समस्या हो उसके हिसाब से आप वस्तु भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर अर्पित करें। दोस्तों, यश वैभव की प्राप्ति के लिए आप भोलेनाथ के शिवलिंग पर चीनी अर्पित करें।
माना जाता है कि भोलेनाथ के शिवलिंग पर प्रदोष काल के समय चीनी अर्पित करने से घर में कभी भी यश, वैभव और कीर्ति की कमी नहीं होती और भोलेनाथ का आशीर्वाद सदैव बना रहता है। दोस्तों, अगर आपके मन में बहुत ही नकारात्मक विचार आते हैं, नकारात्मकता आपके ऊपर बहुत हावी हो गई है, मन हर वक्त अशांत रहता है, तो आप भोलेनाथ के शिवलिंग पर इत्र छिड़कें। शिव पुराण में बताया गया है कि भोलेनाथ के शिवलिंग पर इत्र का छिड़काव करने से मन की शुद्धि होती है और तामसिक प्रवृत्तियों से मुक्ति मिल जाती है, मन में शांति आती है, बुरे विचार दूर होते हैं। दोस्तों, अगर आपको कोई रोग है तो रोग से मुक्ति पाने के लिए आप शिवलिंग का दूध से अभिषेक करें। भोले बाबा का दूध से अभिषेक करना अत्यंत ही पुण्यकारी माना जाता है। दूध अर्पित करने से व्यक्ति सदैव स्वस्थ और रोग मुक्त रहता है। दोस्तों, अगर आप निसंतान हैं और आप संतान की कामना रखते हैं या आपको शारीरिक कमजोरी है तो आप शिवलिंग का शुद्ध देसी घी से अभिषेक करें। देसी घी शक्ति का परिचायक है, इसलिए शिवलिंग पर घी से अभिषेक करने से व्यक्ति बलवान बनता है। निसंतान दंपतियों को संतान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, जीवन में मान सम्मान और ख्याति की प्राप्ति के लिए आप भोलेनाथ के शिवलिंग पर चंदन लगाएं। महिलाएं और कन्याएं हाथ से चंदन ना लगाएं, जल में थोड़ा सा चंदन घोलकर शिव जी का अभिषेक करें। वेद पुराणों के मुताबिक महाकाल को चंदन लगाने से इंसान को आकर्षक रूप मिलता है और उसके जीवन में मान सम्मान और ख्याति की कभी भी कमी नहीं आती। अगर आपको धन संबंधी किसी भी तरह की कोई समस्या है, धन की हानि होती है, धन का लाभ नहीं होता, घर में पैसा टिकता नहीं है, तो आप शिवजी के शिवलिंग का गन्ने के रस से अभिषेक करें। ऐसा करने से लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। अगर गन्ने का रस ना हो तो आप जल में थोड़ा सा शुद्ध शहद मिला लें, शहद भी ना हो तो थोड़ी सी शक्कर मिला लें और इस मधुयुक्त जल से आप शिवलिंग का अभिषेक करें। ऐसा करने से धन की हानि रुक जाएगी और धन में वृद्धि होगी। अगर आपको या आपके परिवार में किसी को भी बुखार है तो बुखार ठीक करने के लिए आप शिवलिंग का गंगा जल से अभिषेक करें। ऐसा करने से बुखार जल्द ही ठीक हो जाएगा। अगर आप विद्यार्थी हैं और आप पढ़ाई करते हैं, पढ़ा हुआ लंबे समय तक याद नहीं रहता, पढ़ाई में मन नहीं लगता या आप मेहनत तो बहुत करते हैं लेकिन उसका फल रिजल्ट आपको अपनी मेहनत के अनुसार नहीं मिलता, तो आप दूध में चीनी मिलाकर शिवलिंग का अभिषेक करें।
ऐसा करने से बच्चों का मस्तिष्क तेज होता है, पढ़ाई में मन लगता है, पढ़ा हुआ याद रहता है और परीक्षा में सफलता प्राप्त होती है। इसके अलावा आप शिवलिंग पर चंदन से तिलक करें। इसके बाद इसी चंदन से आप अपने मस्तक पर तिलक करें और अपनी किताब कॉपी पर तिलक करें। ऐसा करने से आपको परीक्षा में सफलता हासिल होगी। इसके अलावा अगर आप व्यापारी हैं या आप नौकरी करते हैं और आपकी नौकरी में उन्नति नहीं हो रही है या व्यापार में घाटा हो रहा है, व्यापार में बरकत नहीं हो रही है, तो आप अपने हाथ में थोड़े से साबुत चावल लें। इसके बाद इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र इस प्रकार है: श्रीम सोमेश्वराय नमः, श्रीम सोमेश्वराय नमः। इस मंत्र का 108 बार जाप करने के पश्चात आप इन चावल को शिवलिंग पर अर्पित करें। ऐसा करने से नौकरी में, व्यापार में उन्नति मिलती है। दोस्तों, अपनी मनोकामना के अनुसार शिवलिंग का पूजन करने के पश्चात, वस्तु अर्पित करने के पश्चात आप शिवलिंग का जल से या फिर पंचामृत से अभिषेक अवश्य ही करें। पंचामृत यानी कि दूध, दही, घी, शहद और शक्कर, इन सभी चीजों को आपस में मिलाकर इससे आप शिवलिंग का अभिषेक करें। अभिषेक करने के पश्चात पुरुष ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। महिलाएं और कन्याएं नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। इसके पश्चात आपकी जो भी मनोकामना है वह आप भगवान शिव और माता पार्वती जी से कहें और अपनी मनोकामना पूर्ण करने की प्रार्थना करें, कष्टों को दूर करने की प्रार्थना करें। दोस्तों, कोशिश करें कि यह पूजन आप प्रदोष काल के समय ही कर लें। प्रदोष काल यानी कि संध्या काल से 45 मिनट पहले और संध्या काल से 45 मिनट बाद तक। अगर प्रदोष काल में ना कर पाए तो आप रात्रि में भी इस तरह भोलेनाथ का पूजन कर सकते हैं। पूजन करने के पश्चात आप शिवलिंग को रात भर मंदिर में ही रहने दें। अगले दिन आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए इस शिवलिंग को साफ जल में डुबो दें, यानी कि आप शिवलिंग का विसर्जन करें। जब शिवलिंग जल में पूरी तरह से घुल जाए तब आप इस जल को किसी साफ स्थान पर लगे हुए पेड़ पौधे की जड़ में डाल दें। आप अपने घर में भी किसी पौधे की जड़ में इस जल को डाल सकते हैं। दोस्तों, शिव पुराण के अनुसार घर पर इस तरह से शिवलिंग बनाकर शिवलिंग का पूजन करने से भी वही फल प्राप्त होता है जो मंदिर में स्थापित शिवलिंग का पूजन करने से होता है।
घर पर शिवलिंग बनाकर इस तरह पूजन करने से भगवान शिव माता पार्वती जी की असीम कृपा प्राप्त होती है। भगवान भोलेनाथ अपने भक्तों के सभी कष्ट, दुख, दर्द, तकलीफ को दूर कर देते हैं और मनवांछित वरदान देते हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.